नमस्कार, welcome you guys once again. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। B.sc पार्ट थर्ड के लिए हमने यूनिट फाइव शुरू की है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जिसमें amino acids को हम लगभग कंप्लीट कर चुके हैं। बस ऑलमोस्ट जो इम्पोर्टेंट पार्ट था वो ख़त्म हो चुका है, बस थोड़ा बचा हुआ है जो आज के लेक्चर में हम ख़त्म कर लेंगे। इसके बाद peptides, उसके बाद जितना भी पार्ट है इस चैप्टर में वो थियोरेटिकल है, ठीक है। जितना भी हमारा अप्लाइड पार्ट था, रिएक्शंस वगैरह थे, वो सब कुछ हम amino acids में पढ़ चुके हैं। अब तो बाकी जो कुछ भी बचा है वो थियोरेटिकल है, ठीक है। तो थ्योरी पार्ट है तो थ्योरी में ही चलेंगे हम, ठीक है। लेकिन अभी हमें हमारे amino acids ख़त्म करने हैं और amino acids में हम क्या पढ़ चुके हैं, amino acids क्या होते हैं वो पढ़ चुके हैं, उनका क्लासिफिकेशन पढ़ चुके हैं। इसके अलावा मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन पढ़ चुके हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जाते हैं, और हम amino acids के रिएक्शंस पढ़ चुके हैं। इसके अलावा हम एमिनो एसिड के ज्विटर आयनिक स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो एमिनो एसिड की ज्विटर आयनिक स्ट्रक्चर जो आपने पढ़ी थी उसी से रिलेटेड है। मैंने बोला भी था इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि विलयन अवस्था में जो हमारे amino acids हैं वो ये होते हैं हमारे amino acids, ठीक है, ठोस अवस्था में। लेकिन जब हम इन्हें विलयन अवस्था में लेते हैं, पानी में घोलते हैं, तो ये इस अवस्था में नहीं रहते, इस फॉर्म में नहीं रहते। जस्ट बिकॉज ये एसिडिक होता है तो ये H प्लस त्याग देगा, H प्लस त्याग देगा तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, माइनस चार्ज। जस्ट बिकॉज ये बेसिक होता है तो इसने जो H प्लस त्यागा उसको ये ग्रहण कर लेता है और ये किस में चेंज हो जाता है, एन एच थ्री प्लस में। तो ये वाली जो फॉर्म होती है amino acids की, जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज वाली स्पीसीज़ रहती है, यानी कि डाइपोलर स्पीसीज़ रहते हैं, द्विध्रुवीय स्पीसी मौजूद है जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव पोल्स होते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, ज्विटर आयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, <clears throat> ज्विटर आयनिक स्ट्रक्चर है ये, कॉमनली नोन एज ज्विटर आयन, ठीक है। इसको एम्फोलाइट भी बोलते हैं क्योंकि इसमें एसिडिक और बेसिक दोनों तरह के ग्रुप हैं। जब हम नॉर्मली amino acids पढ़ रहे थे जो इनकी नॉर्मल फॉर्म होती है, तो हम जानते हैं कि क्योंकि C O O H group acidic होता है तो वो उसके एसिडिक बिहेवियर के लिए उत्तरदायी था, और N H two group lone pair की वजह से क्या होता है, क्षारीय प्रकृति के लिए उत्तरदायी था। लेकिन ज्विटर आयन में ऐसा नहीं होता, अपोजिट हो जाता है। अब यहाँ पर देखेंगे तो नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज है, चार बॉन्ड बना चुका है, और नाइट्रोजन चार बॉन्ड बनाना नहीं चाहता है, स्टेबल नहीं होता भाई, ठीक है। और स्टेबल नहीं होगा तो तुरंत क्या त्यागना चाहेगा, जो H प्लस इसने ग्रहण किया था उसको तुरंत बाहर निकालना चाहेगा, और बाहर निकालेगा H प्लस को तो ये किसकी तरह व्यवहार करेगा, अम्ल की तरह। तो इसका मतलब ज्विटर आयनिक स्ट्रक्चर में जो अम्लीय बिहेवियर होता है वो एन एच थ्री की वजह से होता है, जबकि जो क्षारीय बिहेवियर होता है वो सी ओ ओ माइनस की वजह से होता है। और यही रीज़न है कि ये बहुत दुर्बल अम्लीय और बहुत दुर्बल क्षारीय होते हैं, यानी बहुत दुर्बल अम्ल और बहुत ही दुर्बल क्षार होते हैं, प्रबल नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि यहाँ पर ये जो नेगेटिव चार्ज है ये डीलोकलाइज रहता है, इसलिए ज़्यादा उपलब्ध नहीं है। नाइट्रोजन बहुत अच्छा एन एच थ्री जो एन एच फोर पॉजिटिव है, जो भी नाइट्रोजन का क्वाटरनरी आयन होता है वो बहुत ज़्यादा एसिडिक नहीं होता, इसलिए वो दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार की तरह ये व्यवहार करते हैं। फिर हमने ये भी बताया था कि जो टोटल amino acids होते हैं वो दो फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकते हैं भाई। जो अमीनो एसिड होते हैं ना, एक तीन तरह के, दो नहीं सॉरी, तीन तरह की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। एक तो हमारी ये जो ज्विटरआयनिक स्ट्रक्चर होती है, एक अगर हम माध्यम अम्लीय कर दें, अम्लीय माध्यम कर दें, यानी कि यहाँ पर जब हम पीएच क्या कर दें, पीएच को कम कर दें, किससे, सेवन से। जब हमारी पीएच सेवन से कम हो, यानी कि माध्यम कैसा हो, अम्लीय। माध्यम अम्लीय होगा तो अम्लीय माध्यम में क्या मौजूद होते हैं भाई, अम्लीय माध्यम में मौजूद होते हैं एच प्लस। क्या मौजूद होते हैं, एच प्लस मौजूद होते हैं। और एच प्लस मौजूद होंगे तो क्या होगा, जब माध्यम में बहुत सारे एच प्लस होंगे तो ये नेगेटिव चार्ज एच प्लस को ले लेगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह की फॉर्म में रहेगा, C H C O O H, और यहाँ पर तो ये एन एच थ्री पॉजिटिव, ये तो ऑलरेडी प्रोटॉन ग्रहण किए हुए हैं, अब पॉजिटिव चार्ज और ज़्यादा प्रोटॉन ग्रहण नहीं कर सकता। तो एक फॉर्म तो इसकी ये होती है, एक फॉर्म तो ये है, ये है सेकंड फॉर्म जो कि आयनिक होती है, ठीक है। कैसी है, पॉजिटिवली चार्ज है, कैटायनिक फॉर्म है कह सकते हैं हम इसे अमीनो अम्ल की। और एक होता है जब हम पीएच ले लें उसकी सात से ज़्यादा, यानी कि जब पीएच सात से ज़्यादा हो, इसका मतलब क्षारीय माध्यम हो, माध्यम में क्या मौजूद हो, क्षार मौजूद हो, और क्षार क्या करता है, प्रोटॉन लेता है, तो यहाँ से प्रोटॉन ले लेगा और इसको चेंज कर देगा R C H C O O minus as it is रहेगा, और ये चेंज हो जाएगा एन एच टू में, ठीक है। तो ये एनायनिक फॉर्म है, ये है तीसरी फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर तीन तरह की amino acids जो होते हैं वो तीन तरह की फॉर्म में होते हैं। एक तो होती है हमारी ज्विटरआयनिक फॉर्म, ठीक है। एक होती है जब अम्लीय माध्यम होता है, जब हम बहुत ज़्यादा अम्ल मिला देते हैं, पीएच को कम कर देते हैं, तो उसमें ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करती है, जिसमें ओवरऑल अमीनो एसिड पर कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज। और जब हम पीएच को बढ़ा देते हैं, यानी कि सात से ज़्यादा कर देते हैं, यानी माध्यम में क्षार मिला देते हैं, क्षारीय माध्यम हो, तो ये वाली फॉर्म रहती है, जो कि कौन सी है, एनायनिक फॉर्म है, ठीक है। तो जो हमारे amino acids हैं इन्हीं तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अगर देखा जाए तो ये जो बीच वाली फॉर्म है ये आयनिक नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि प्लस वन और माइनस वन का चार्ज है, और प्लस माइनस एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं, और एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो ओवरऑल ये क्या कहलाएगी, न्यूट्रल कहलाएगी, आयनिक नहीं कहलाएगी। जबकि ये देखा जाए तो इस पर ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज है और इस पर ओवरऑल नेगेटिव चार्ज है, तो ये दोनों आयनिक स्ट्रक्चर कहलाते हैं, ठीक है। तो क्या ये फॉर्म, हम बात कर रहे हैं इसकी <clears throat> ज्विटरआयनिक फॉर्म की, तो क्या ये फॉर्म कितने पीएच पर स्टेबल करेगी? हम नॉर्मली मान लेते हैं चलो पीएच सेवन, सेवन होगा, जब पीएच क्या होगा, सेवन होगा, न्यूट्रल होगा माध्यम, ना अम्लीय ना क्षारीय, तो हम कह सकते हैं कि ज्विटरआयनिक फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि पीएच सात हो तभी जाकर ज्विटरआयनिक फॉर्म एग्जिस्ट करेगी, ये मान लिया केवल, है ना, क्योंकि अलग-अलग amino acids के लिए जो ज्विटरआयनिक फॉर्म है वो अलग-अलग पीएच पर प्राप्त होती है। ये डिपेंड करता है कि हमारे एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर क्या है, और इसी आधार पर, इसी कॉन्सेप्ट पर कि अमीनो एसिड तीन फॉर्म में रहते हैं, हम आज दो चीज़ें पढ़ने वाले हैं। एक तो पढ़ने वाले हैं हम Iso electric point P I, isoelectric point P I, P I से प्रदर्शित करते हैं इसे। Iso electric point क्या होता है ये iso electric point देखते हैं। तो हम iso electric point को ज्विटर आयन के आधार पर ऐसे डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको याद हो पिछली बार मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर मैं एक बीकर लूँ, बीकर में मैंने ये विलयन भरा amino acid का और उसमें एक इलेक्ट्रोड लटका दिया, ठीक है। अब ये दो इलेक्ट्रोड लटका दिए, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है और एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, मैंने इसमें बहुत सारा अम्ल मिला दिया। माध्यम कैसा है, अम्लीय माध्यम लिया है, और अम्लीय माध्यम लिया है तो हम जानते हैं अम्लीय माध्यम में ये वाली फॉर्म होगी, है ना। और जब ये वाली फॉर्म होगी, जैसे ही हम विद्युत धारा प्रोवाइड करेंगे तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ पर जाकर जमा हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर जाकर जमा हो जाएगा, है ना। लेकिन अगर हम वही विलयन कैसा लें, ये इलेक्ट्रोड लटका रखे हैं, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, ठीक है, इसमें विलयन भरा हुआ है। अब ये कैसा है, हमने इसको कैसा कर दिया, मिली माध्यम को क्षारीय कर दिया। और हम जानते हैं माध्यम अगर क्षारीय होगा तो ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट होगी, और इस वाली फॉर्म पर चार्ज कैसा होता है, नेगेटिव, तो ये कौन से वाले इलेक्ट्रोड पर जाकर जमा हो जाएगी, पॉजिटिव वाले इलेक्ट्रोड पर जाकर जमा हो जाएगी। वहीं अगर हम इसको लें, ज्विटर आयनिक स्ट्रक्चर को लें, ठीक है, जब ना माध्यम अम्लीय है ना क्षारीय है, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होगा और एक क्या होगा, नेगेटिव इलेक्ट्रोड। तो ये कहाँ पर मूव करेगा, पॉजिटिव पर करेगा या नेगेटिव पर करेगा? तो ये ना तो पॉजिटिव पर मूव करेगा ना ही नेगेटिव पर मूव करेगा, है ना। ये क्या रहेगा, ये अन अनडेविएट रहेगा, यानी कि ये किसी भी इलेक्ट्रोड पर नहीं जाएगा, यानी कि इसका जल अपघटन जो हम कराना चाहेंगे, वैद्युत जल अपघटन, वो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। और जिस पीएच पर, जिस पीएच पर यानी जिस भी मान पर अम्लीयता या क्षारीयता जिसके भी मान पर ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करती है, अमीनो अम्ल की ज्विटर आयनिक फॉर्म एग्जिस्ट करती है, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं iso electric point. क्या कहते हैं उसे हम, iso electric point कहते हैं। यानी कि जिस पीएच पर, ज़रूरी नहीं कि हमेशा पीएच क्या होगी, सेवन होगी। जब भी अभी मैंने बताया अलग-अलग अमीनो अम्ल के लिए ये जो वैल्यू है ये अलग-अलग होती है, है ना। तो जिस भी पीएच मान पर ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करती है उसे उस अमीनो अम्ल का क्या कहते हैं, iso electric point कहते हैं। तो हम यहाँ डेफिनेशन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि अम्लता या अम्लता या क्षारकता का वह बिंदु, वह बिंदु अर्थात अर्थात दिख तो रहा है ना वहाँ तक, हम्म, वह बिंदु अर्थात विलयन की, अर्थात विलयन की वह हाइड्रोजन आयन सांद्रता, ये क्या हो गई, हाइड्रोजन आयन सांद्रता। और हाइड्रोजन आयन सांद्रता को ही हम क्या कहते हैं, या फिर इसको हम हाइड्रोजन आयन सांद्रता को हम क्या कह सकते हैं, पीएच, क्योंकि हाइड्रोजन आयन सांद्रता का नेगेटिव लॉग ही तो होता है पीएच। तो या तो हाइड्रोजन आयन सांद्रता से प्रदर्शित करो, या तो फिर हम किससे प्रदर्शित करें, पीएच से करें, जिस पर, जिस पर कोई एमिनो अम्ल क्या नहीं करता, यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर हो रहा था वैद्युत कण चालन, या फिर यहाँ कह लें विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रोडों की ओर गमन। तो यहाँ पर क्या करेंगे, जिस पर कोई अमीनो अम्ल विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रोडों की ओर, इलेक्ट्रोडों की ओर गमन नहीं करता है, गमन नहीं करता है, नहीं करता है, अथवा या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं गमन नहीं करता है या, या विद्युत क्षेत्र से अप्रभावित, अप्रभावित रहता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम कहते हैं iso electric point, ठीक है, रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हिंदी में iso electric point को बोलते हैं सम iso electric, तो सम विभव बिंदु कहते हैं इसे हिंदी में, तो उसे सम विभव बिंदु या iso electric point या पीआई, पीआई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, कहते हैं, ठीक है। और पीआई का फॉर्मूला होता है, अगर हमको iso electric point निकालना हो तो पीआई जो होता है वो पीके के मानों पर निर्भर करता है। तो P K A one plus, sorry, P K A one plus P K A two divided by two, ठीक है। तो किन्हीं दो पी के ए मानों के सम का जो हम एवरेज लेते हैं उसे हम क्या कहते हैं, iso electric point कहते हैं। तो क्या होता है, किन्हीं ही दो पी के ए के मानों का जो एवरेज होता है उसे iso electric point कहते हैं। ये इसको निकालने का फॉर्मूला होता है, किसको, iso electric point को निकालने का फॉर्मूला होता है। इसका मतलब यहाँ से प्रदर्शित होता है कि जो iso electric point है वो पीएच पर नहीं, किस पर निर्भर करता है, पी के ए के मानों पर निर्भर करता है, है ना। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह किस पर निर्भर करता है, पी के ए के मानों पर निर्भर करता है। ठीक है, और दूसरा पॉइंट हम इसके बारे में लिख सकते हैं कि जितने भी amino acids होते हैं हर एक अमीनो एसिड के लिए इसका मान अलग-अलग प्राप्त होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि प्रत्येक अमीनो अम्ल के लिए इसका मान अलग-अलग प्राप्त होता है, इसका मान अलग-अलग प्राप्त होता है। ठीक है, और ये डिपेंड करता है कि अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि हर अमीनो एसिड सेम तो नहीं होता, हर किसी का स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है। जब स्ट्रक्चर अलग-अलग होता तो उसका iso electric point भी क्या होगा, अलग-अलग होगा। तो यहाँ लिख सकते हैं कि यह, यहाँ ये लिख सकते हैं पीआई किस पर निर्भर करता है, अमीनो अम्लों की संरचना, संरचना पर निर्भर करता है। ठीक है, तो ये था iso electric point. एक एग्जांपल देखेंगे हम कैसे निकालेंगे iso electric point को, लेकिन पहले आप उससे पहले इतने नोट कीजिए, फिर हम देखेंगे कि एग्जाम्पल में हमें अगर दे रखा हो तो हम किस तरीके से iso electric point को कैलकुलेट करेंगे। किस पर निर्भर करता है, पी के ए के मानों पर। ठीक है, यानी कि एक और बार फिर से समझा दूं कि वह पीएच, हमें वो पीएच निकालनी होती है, वो पीएच पॉइंट निकालना होता है, वह पीएच ज्ञात करनी होती है जिस पर ये वाली फॉर्म अमीनो एसिड की ये वाली फॉर्म जिसे बोलते हैं हम ज्विटर आयनिक फॉर्म, जो ओवरऑल कैसी होती है, ओवरऑल जो न्यूट्रल होती है, न्यूट्रल होगी तो किसी भी इलेक्ट्रोड की ओर गमन नहीं करेगी। तो जिस पर, जिस भी पीएच पर ये वाली फॉर्म प्राप्त होती है वही उसका क्या कहलाता है, वही उसका iso electric point कहलाता है। और अगर आपको पीआई समविभव बिंदु ज्ञात करना है तो आपको पीकेए के मानों का पता होना चाहिए, क्योंकि ये किस पर निर्भर करता है, पीकेए के मानों पर निर्भर करता है। नोट कीजिए, फिर एग्जाम्पल्स देखते हैं। ठीक है, और ये जो हम करा रहे हैं कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पर जा रही है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर जा रही है, अम्लीय है या क्षारीय है, तब तो इसी को बोलते हैं हम वैद्युत कण संचलन, या सॉरी हम बोलते हैं इसको इलेक्ट्रोफोरेसिस, इंग्लिश में बोलते हैं इसे इलेक्ट्रोफोरेसिस बोलते हैं। तो वो भी हमें देखना है। एक्चुअली ये होगा तो यही, बस इसी चीज़ को हमको किसमें लिखना है, वर्ड्स में लिखना है, तो आपको पता चल जाएगा वो क्या है, इलेक्ट्रोफोरेसिस है। अब एग्जाम्पल देखें हम, हम iso electric point समविभव बिंदु को कैसे प्राप्त करेंगे। मान लो कोई हमारा अमीनो अम्ल है, सी एच, यहाँ पर दे रखा है सी ओ ओ एच और यहाँ पर दे रखा है एन एच थ्री प्लस कोई अमीनो अम्ल, हम जानते हैं तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, एक ये वाली फॉर्म है, ठीक है, दूसरी फॉर्म ये वाली होगी R C H C O O minus और यहाँ पर होगी एन एच थ्री प्लस, और तीसरी फॉर्म क्या होगी, तीसरी फॉर्म ये होगी R C H C O O H और यहाँ पर क्या होगी एन एच टू, क्या होगी यहाँ पर, सॉरी हाँ एन एच टू, और यहाँ पर कौन सी फॉर्म होगी सी ओ ओ माइनस। हम जानते हैं कि हमारा अमीनो एसिड तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। इसकी पी ए के, पी के ए की वैल्यू अलग होगी। पी के ए की वैल्यू हम जानते हैं, पी के ए की वैल्यू क्या होती है, माइनस लॉग के ए होती है। और के ए क्या होती है, के ए होता है अम्ल का वियोजन स्थिरांक। क्या होता है, अम्ल का वियोजन स्थिरांक। तो अगर पी एच की वैल्यू यहाँ पर कितनी दे रखी है, मान लो यहाँ पर 3.4 दे रखी है वैल्यू, कितनी दे रखी है 3.4, और इस फॉर्म के लिए वैल्यू दे रखी है 11.0 दे रखी है, मान लो 11.0, ठीक है। क्या है, पीएच की वैल्यू है। किसकी वैल्यू दे रखी है कि ये वाली जो फॉर्म है वो कितने पीएच पर एग्जिस्ट करती है, 3.4 पर। ये वाली जो फॉर्म है ये किस पर एग्जिस्ट करती है, 11.0 पर। तो हम जानते हैं अगर 3.4 होगा पीएच तो इसका मतलब कम है पीएच 7 से, और 7 से कम होगा तो कौन सी फॉर्म रहेगी, अम्लीय रहेगी। क्या रहेगी, अम्लीय रहेगी, है ना। तो इसका मतलब ये वाली फॉर्म कौन से माध्यम में होगी, अम्लीय माध्यम में। तभी तो यहाँ पर भी H जुड़ा हुआ है और इसने भी H plus ले रखा है, अम्लीय माध्यम में रही होगी, ठीक है। और यही पीएच जो होगी इसी को हम पीकेए मान लेते हैं, ठीक है। ये जो पीएच की वैल्यू दी जाती है इन्हीं को हम क्या मानेंगे, पीकेए की वैल्यू मानेंगे। ये क्या है, पीकेए के मान है, पीकेए, ठीक है। तो ये तो है पीकेए वन, ठीक है, इसको मान लीजिए पीकेए वन है ये। और दूसरा ये दे रखा है 11.0, मतलब 7 से ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ पर माध्यम कैसा रहा होगा, क्षारीय। और क्षारीय रहा होगा तो उसने क्या किया होगा, प्रोटॉन लिया होगा। तो कहाँ से लिया होगा, यहाँ से एक प्रोटॉन लिया होगा, इसको एन एच टू में चेंज कर दिया, और यहाँ तो प्रोटॉन है ही नहीं जो लेगा, तो यहाँ पर इस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगी। तो ये क्या है, ये पी के ए टू है, इसको क्या मान लिया हमने, ये है पी के ए टू। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारी फॉर्म देख रखी है इसके लिए iso electric point निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, पी आई बराबर क्या हो जाएगा, P K A one plus P K A two divided by two, रख दो value three point four plus eleven point zero divided by two, कितना आ जाएगा लगभग, ये आ जाएगा लगभग fourteen point four divided by two, तो टू सेवन जा fourteen, two point seven point two, ठीक है। इसका मतलब ये वाली जो फॉर्म होगी ज्विटर आयनिक फॉर्म सात पर नहीं आ रही, कितने पर आ रही है, सेवन पॉइंट टू पर आ रही है। कौन से पर आ, कितनी पीएच पर आ रही है, सेवन पॉइंट टू। इसका मतलब जब पीएच सेवन पॉइंट टू होगी तब तो ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी, और सेवन पॉइंट टू से नीचे नीचे कौन सी फॉर्म एग्जिस्ट करेगी, ये वाली एग्जिस्ट करेगी, और 7.2 से ऊपर ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। तो ये बताता है हमारा iso electric point. और 7.2 पर क्या होगी, ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। तो इस तरह से हमें जो पीकेए के मान दे रखे होंगे आपको क्वेश्चन में, बस किन्हीं दो पीकेए के मान को जोड़कर और क्या कर देना है, दो से डिवाइड कर देना है और आपको वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ किन्हीं दो, क्योंकि हो सकता है बहुत से अमीनो अम्ल थे जिनमें बहुत सारे एसिडिक समूह थे और हर एसिडिक समूह के लिए मान क्या दे रखा होगा, अलग-अलग दे रखा होगा, तो आपको उनमें से कोई दो वैल्यू चूज़ करनी होगी। ठीक है, ऐसे बहुत सारे क्षारीय, लेकिन आपका ये आपके मतलब का नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम में इतना ज़्यादा हाई लेवल पूछेगा नहीं, ये आपको तब ज़रूरत पड़ेगी जब आप हाई लेवल पर जाओगे। अभी तो आपके लिए बस डेफिनेशन पूछेगा, iso electric point क्या होता है उसके एग्जाम्पल पूछेगा। ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से। एक लास्ट टॉपिक बचा हुआ है amino acids के अंदर, उसके बाद हमारे amino acids खत्म, उसके बाद शुरू हो जाएंगे हमारे पेप्टाइड। ठीक है, जो कि है हमारा इलेक्ट्रोफोरेसिस। लास्ट टॉपिक है वैद्युत कण संचलन, जिसे बोलते हैं हम इलेक्ट्रोफोरेसिस। क्या होती है इलेक्ट्रोफोरेसिस, जो अभी हम करा रहे थे। क्या करेंगे इलेक्ट्रोफोरेसिस, अमीनो अम्ल का विलयन लेंगे, उसमें क्या लगाएंगे, दो इलेक्ट्रोड लगाएंगे, उसे बैटरी से जोड़ देंगे। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, पहले हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, देखा कि कहीं कोई कहीं पर भी ना कैथोड पर ना एनोड पर कुछ भी प्राप्त नहीं हो रहा हमें, तो फिर हम क्या करेंगे, माध्यम को अम्लीय करेंगे। अम्लीय किया, फिर देखा तो अम्लीय किया, हमने देखा कि नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर कुछ जमा हो रहा है। जैसे ही माध्यम को क्षारीय किया तो देखा कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पर कुछ जमा हो रहा है। लेकिन जब, लेकिन जब न्यूट्रल रहा, यानी कि एक विशेष पीएच थी, उस पर कोई हमें वैल्यू प्राप्त, मतलब कहीं पे भी ना पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पर ना, ना ही नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। तो ये सब कुछ जो हम कर रहे हैं, जो विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं, उसी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस, वैद्युत कण संचलन। ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ जाना, नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ जाना, यही क्या कहलाता है, वैद्युत कण संचलन कहलाता है। और इसका यूज़ करके हम amino acids को अलग-अलग कर सकते हैं। कैसे, हम जानते हैं ना कि जलीय विलयन में अमीनो एसिड की तीन फॉर्म एग्जिस्ट करती हैं। हम चाहते हैं कि तीनों फॉर्म हमें प्राप्त हो, अलग करना चाहते हैं, तो फिर हमको क्या करना पड़ेगा, इलेक्ट्रोफोरेसिस एक क्षारीय माध्यम में करेंगे तो हमको कौन सी फॉर्म प्राप्त होगी, क्षारीय माध्यम में करेंगे तो ये वाली फॉर्म प्राप्त होगी, अम्लीय माध्यम में करेंगे तो ये वाली फॉर्म प्राप्त होगी, है ना। और जब कुछ भी प्राप्त ना हो तो ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। तो इस तरह से तीनों फॉर्म को हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं। किसके थ्रू? वैद्युत कण संचलन के थ्रू। तो बस यहाँ पर आपको बस एक चीज़ याद रखनी है कि जो समभव बिंदु होता है, iso electric point जो अभी अभी आपने पढ़ा, उस पर एमिनो अम्ल की विलेयता क्या होती है, न्यूनतम होती है। न्यूनतम मतलब एमिनो अम्ल बहुत कम विलय होता है। तो हम कह सकते हैं, तो हम यहाँ कह सकते हैं कि समभव बिंदु पर एमिनो अम्लों की विलेयता क्या होती है भाई, न्यूनतम होती है। किस पर? समभव बिंदु पर। क्या न्यूनतम होती है? एमिनो अम्लों की विलेयता न्यूनतम होती है। इसका मतलब, इसका मतलब कि ये वाला जो आयन होगा इसकी अधिकता क्या होगी, ज़्यादा होगी, इसकी क्या होगी, अधिकता होगी विलयन में, है ना। तो हम कह सकते हैं कि क्या कह सकते हैं हम कि एमिनो अम्ल के, इसको हम ये भी लिख सकते हैं, अथवा एमिनो अम्ल के द्विध्रुवीय आयन की, ये द्विध्रुवीय आयन ही तो है, तो हम कह सकते हैं कि अमीनो अम्ल के द्विध्रुवीय आयन के आयन की सांद्रता क्या होती है, अधिकतम होती है। समझ रहे हैं ना क्या कहने का मतलब है? मतलब जब iso electric point पर होगा तो amino acid की विलेयता कम होगी। विलेयता कम क्यों होगी? क्योंकि ये न्यूट्रल फॉर्म है, और न्यूट्रल फॉर्म है तो कैसे विलय होगा? अगर मान लो हमने अम्लीय लिया है, क्षारीय लिया है, तो जो धनायनिक होगी ऋणायनिक होगी वही तो विलय हो पाएगी, लेकिन ये तो न्यूट्रल कैसे विलय होगी? यानी कि इसकी विल अमीनो अम्ल की विलेयता न्यूनतम होगी, लेकिन उस उस वक्त जो विलयन होगा उसके अंदर कौन सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होगा? ना तो ये वाली फॉर्म होगी ना ये वाली फॉर्म होगी, कौन सी होगी? ये वाली होगी। तो वही तो लिखी कि इसकी सांद्रता क्या होगी, अधिकतम होती है, है ना, अधिकतम होती है। यहाँ लिख सकते हैं कि लेकिन अगर हम क्या कर दें, जिसमें ये मौजूद है उसको अगर हम अम्लीय कर दें या क्षारीय कर दें तो इसकी विलेयता बढ़ जाती है, यानी कोई एक फॉर्म हमको प्राप्त होने लगती है। तो हम लिख सकते हैं कि अमीनो अम्ल की विलेयता माध्यम को अम्लीय अथवा क्षारीय करने पर, अम्लीय अथवा क्षारीय करने पर बढ़ जाती है।
बढ़ जाती है, है ना। क्योंकि क्या बन जाता है, कोई या तो कोई धनायनिक फॉर्म में होगा या तो फिर ऋणायनिक फॉर्म में होगा। तो क्या हो जाते हैं, अमीनो अम्ल जो होते हैं धनायनिक और ऋणायनिक फॉर्म में क्या हो जाते हैं, ज़्यादा विलयशील हो जाते हैं। और इनके इसी गुण के कारण, यहाँ लिख सकते हैं, इसी गुण के कारण इलेक्ट्रोफोरेसिस द्वारा विभिन्न अमीनो अम्लों को पृथक किया जा सकता है, है ना। इसी गुण के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, अमीनो अम्लों को क्या कर सकते हैं, पृथक कर सकते हैं। विभिन्न यानी बहुत सारे अमीनो अम्ल हैं उनको हम पृथक कर सकते हैं। और कैसे करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं, अभी अभी हमने सीखा कि हमें इसके जैसे हमने अभी पी एच पी आई निकाली थी ना, iso electric point निकल कर कितना आया था, 7.2। तो 7.2 का इसका मतलब है, मान लो यहाँ पर इसी के लिए फॉर्म के लिए निकाल रहे थे तो 7.2 पी एच होगी तब तो ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी, 7.2 से कम पीएच होगी तो ये वाली, सॉरी 7.2 से कम पीएच होगी तो ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी, और 7.2 से ज़्यादा पीएच होगी तो फिर आपकी ये वाली फॉर्म एग्जिस्ट करेगी। Iso electric point ये बताता है, है ना। और इसी चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए कि iso electric point जितने पर भी मिल रहा है उससे अगर हम कम पीएच करेंगे तो पॉजिटिव वाली फॉर्म मिलेगी, ज़्यादा पीएच करेंगे तो नेगेटिव वाली फॉर्म मिलेगी। इसी आधार इसी पर आधारित होता है हमारा कौन, वैद्युत कण संचलन, इलेक्ट्रोफोरेसिस इसी पर आधारित होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यदि यदि फिल्टर पेपर, ठीक है, फिल्टर पेपर पर अमीनो अम्ल के मिश्रण मिश्रण की बूंद रखकर क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक सेटअप लगाएंगे पूरा पूरा, ठीक है। उसमें एक फिल्टर पेपर पर क्या लेंगे, बहुत सारे अमीनो अम्लों का मिश्रण बना लेंगे, ठीक है, और उसकी एक बूंद रख देंगे किस पर, फिल्टर पेपर पर। फिर उसका हम क्या करेंगे, फिर हम पूरा एक सेटअप बनाएंगे उसका कैथोड एनोड के साथ जोड़कर, और उस पर क्या करेंगे, हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे। फिर हम देखेंगे कि जो मिश्रण में जितने भी अमीनो अम्ल थे वो अपनी अपनी पीएच पर जाकर क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। क्योंकि अभी अभी हमने बोला कि जो वो amino acids होते हैं, अलग अलग amino acids के लिए iso electric point का जो वैल्यू होती है वो अलग अलग होती है, और अलग अलग होगी तो इस, इसी को आधार मानकर हम उनको क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, यदि फिल्टर पेपर पर अमीनो अम्ल के मिश्रण की बूंद रखकर विद्युत धारा रखकर फिल्टर पेपर को ज्ञात पीएच वाले बफर, यानी लिखें फिल्टर पेपर के दोनों तरफ, फिल्टर पेपर के दोनों तरफ ज्ञात पीएच वाले बफर, ज्ञात पीएच वाले क्या लगा देते हैं, ज्ञात पीएच वाले बफर विलयन में डुबो दे देते हैं, बफर विलयन में डुबो देते हैं। क्या करेंगे, एक फिल्टर पेपर लेंगे, उस पर मिश्रण की जो जो भी होगा हमारा मिश्रण एमिनो अम्ल का, बहुत सारे एमिनो अम्ल होंगे उसमें, उसकी बूंद रखकर उसे क्या करेंगे, दोनों तरफ फिल्टर पेपर के दोनों तरफ क्या लगाएंगे, एक बफर विलयन लगाएंगे, जिसकी पीएच हमको पहले से पता होगी कि कम पीएच वाला है या ज़्यादा पीएच वाला है। ऐसे विलयन में हम क्या कर देंगे, उसे डुबो देंगे, ठीक है। और जैसे ही हम डुबो देंगे, इसी विलयन में हम क्या लगाते हैं, डुबो देते हैं, तथा इसी विलयन में इलेक्ट्रोड डूबे रहते हैं, ठीक है। ये जो विलयन लेंगे हम ज्ञात पीएच वाला, इसी में हम क्या लगा देंगे, हमारे इलेक्ट्रोड भी लगा देंगे, इसी में हमारे इलेक्ट्रोड डूबे रहते हैं। और विद्युत धारा प्रवाहित करने पर फिर क्या करेंगे हम लास्ट में, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर विभिन्न विभिन्न एमिनो अम्ल, विभिन्न एमिनो अम्ल अलग-अलग अलग-अलग इलेक्ट्रोड पर अलग-अलग वेग से गति करते हैं, वेग से गति करते हैं, ठीक है। यानी कि जैसे ही हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो अलग-अलग स्पीड पे, अलग-अलग टाइम पर हमें अलग-अलग, कभी पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पर तो कभी नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर कौन प्राप्त हो जाएंगे, amino acid प्राप्त हो जाएंगे। और इस तरह से हम उन्हें अलग कर सकते हैं। तो अलग-अलग वेग से गति करते हैं जिससे वे पृथक हो जाते हैं। यहाँ लिख सकते हैं हम, जिससे वे पृथक हो जाते हैं, ठीक है। पृथक हो जाते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं, और फिर उनको निकाल लो आप, अलग-अलग तो हो गए, उनको अलग-अलग निकाल लो। इस तरह से विभिन्न amino acid जो हैं वो आप सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, कि एक बीकर लिया, ठीक है, इसमें हम कुछ हमारा विलयन भरते हैं, जैसे आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़े होंगे ना, सेटअप बनाते हैं, बिल्कुल वैसा ही सेटअप यहाँ बनाना पड़ेगा, सेम टू सेम सेटअप, ठीक है। एक विलयन होगा, यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, ये है हमारा कैथोड। क्या है हमारा, इसको हमने बोला ये क्या है, ये है हमारा कैथोड है, ठीक है। अब इसको हम किससे जोड़ेंगे, इसको हम जोड़ेंगे बैटरी से, ठीक है। और ये बैटरी किससे जुड़ी होगी, ऐसे ही हमारा दूसरा विलयन होगा, है ना। यहाँ पर मान लो हमने हमारा ले लिया है दूसरा विलयन, दूसरा इसमें कोई विलयन भरा हुआ है, ठीक है, इसमें भी एक इलेक्ट्रोड लगा हुआ है, इसमें भी क्या लगा हुआ है, एक हमारा इलेक्ट्रोड लगा हुआ है। इस तरह से दो इलेक्ट्रोड हैं, ठीक है। और इनको हम किससे जोड़ते थे, याद है ना आपको, जैसे सॉल्ट ब्रिज लगाते थे ना हम बीच में। अब यहाँ पर सॉल्ट ब्रिज नहीं है, यहाँ पर क्या लगाएंगे हम, इस तरह से, और यहाँ पर कहीं बीच में फिल्टर पेपर लगा होगा जिस पर हमने ड्रॉप डाली हुई है, ठीक है। तो ये क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, ये हम लिख सकते हैं कि एमिनो अम्ल के मिश्रण से बना धब्बा है ये, जो हमने बनाया था ना अमीनो अम्ल के मिश्रण से बना हुआ, सॉरी अब दिख रहा होगा आप लोगों को। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, पूरा एक सेटअप लगाते हैं इसी तरह से। फिर जैसे ही हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो ये जो मिश्रण लगा हुआ है, यहाँ पर ये जो धब्बा लगा हुआ है, इसमें से अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग वेग से धीरे कोई पहले प्राप्त होगा, कोई देर से प्राप्त होगा, कोई पॉजिटिव पर प्राप्त होगा, कोई नेगेटिव पर प्राप्त होगा। इस तरह से हमें हमारे क्या प्राप्त हो जाते हैं, अलग-अलग amino acids प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। तो आपका जो एमिनो एसिड वाला पार्ट है वो यहीं पर ख़त्म होता है। अब आपके amino acids पूरे हो चुके हैं। अब इसके अंदर तीन पार्ट बचे हुए हैं, peptides, protiens, जो कि पेप्टाइड और प्रोटीन पार्ट जो है वो दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे, क्योंकि peptides और प्रोटीन सेम ही हैं। और वो किससे बनते हैं, मेन पार्ट क्या था, अमीनो एसिड था, amino एसिड से ही तो बनते हैं। amino acids आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं, पेप्टाइड। जब बहुत सारे peptides आकर मतलब बहुत सारे amino acids आकर जुड़ जाते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, पॉलीपेप्टाइड। क्योंकि पेप्टाइड में एक दो तीन चार amino acids हो सकते हैं, लेकिन जब एन संख्या में यानी कि सौ से ज़्यादा, या कह सकते हैं आप सौ से ज़्यादा, तो क्या हो सकते हैं, सौ, लगभग सौ के करीब अमीनो अम्ल जुड़े हों तो उसको बोलते हैं पॉलीपेप्टाइड। और सौ से ज़्यादा अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हों तो पॉलीपेप्टाइड ही किस में परिवर्तित हो जाता है, प्रोटीन में। तो ये जो protiens, peptides, पॉलीपेप्टाइड्स हैं, इनकी हम क्या करेंगे, कंपैरेटिव स्टडी करेंगे। तो अब जो पॉलीपेप्टाइड और protiens आने वाले हैं वो तो हम एक साथ पढ़ेंगे, ठीक है। और इम्पॉर्टेंट पार्ट था जो खत्म हो गया है, और दोनों ही थियोरेटिकल हैं, तो पूरा का पूरा थियोरेटिकल में जाएगा, सिर्फ थ्योरी थ्योरी है। आपके थर्ड ईयर में थ्योरी ज़्यादा है, समझने वाला पार्ट कम है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.